नमस्कार दोस्तों, मैं हूं घनश्याम और आप देख रहे हैं Ghanshyam tech. दोस्तों बैंक निफ्टी की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। इसमें हम बैंक निफ्टी और बैंक निफ्टी से जुड़े हुए Stocks के बारे में चर्चा करते हैं, सीखते हैं, समझते हैं कि क्या लेवल इंपॉर्टेंट है बैंक निफ्टी के लिए और जो स्टॉक बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं उनके लिए। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी की जो फ्राइडे की हमारी यहाँ पे ओपनिंग हुई थी, फ्राइडे को ओपन हुए उनतीस हज़ार छः सौ बाईस पे, हमने हाई लगाया उनतीस हज़ार सात सौ सोलह का और जो हमारा फ्राइडे के सेशन का लो लगा हुआ है वो लगा है उनतीस हज़ार तीन सौ अड़सठ का। हमने क्लोजिंग वापस आके यहाँ पे उनतीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर यहाँ पे दी हुई है कंटिन्यू। दो दिन से हम, एक दिन ये बड़ी जो कैंडल बनी बेरिश इंगल्फिंग वाली जो कैंडल मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, इसने जो क्लोजिंग दी पाँच सौ के नीचे हम क्लोज हुए। अब दो दिन से कंटिन्यू हम इसके ऊपर यहाँ पे जा रहे हैं, पाँच सौ के ऊपर ही हम यहाँ पे क्लोज कर रहे हैं। लेकिन ध्यान अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये जो बेरिश इंगल्फिंग कैंडल हमारी बनी हुई है, ये दो दो कैंडल है, रेड वाली, ये रेड और ये ग्रीन। अब देखिए इसने क्या किया है, ग्रीन को पूरी तरह से कवर कर लिया है रेड कैंडल ने। अब जब तक हम इसके ऊपर यानी इस रेड कैंडल के ऊपर जाके हम क्लोज नहीं करेंगे ना, तब तक यहाँ पे मोमेंटम नहीं बनेगा। जब तक हम इस रेड कैंडल से नीचे ट्रेड करते रहेंगे तब तक यहाँ पे डर हमेशा बना रहेगा कि कभी भी किसी दिन ऐसे धीरे धीरे छोटी छोटी कैंडलें बनती रहेंगी और सडनली एक दिन आपको बड़ी कैंडल बनती हुई यहाँ पे रेड कैंडल दिख सकती है। लेकिन हम इसके ऊपर निकल जाएंगे तब यहाँ पे जो भी लोग शॉर्ट किए होंगे बेरिश इंगल्फिंग को देख के, वो सारी पोजीशन फिर यहाँ पे कवर होने के लिए आएंगी। जब ये पोजीशन कवर होने के लिए यहाँ पे आएंगी तो मार्केट यहाँ से आपको तीन सौ से चार सौ पॉइंट की वन वे मूवमेंट एक ही दिन में करते हुए दिखेगा। किस दिन? जिस दिन हम इसके, मान लो अगर किसी दिन हमने इस लेवल के आसपास यानी तीस हज़ार के आसपास या तीस हज़ार के ऊपर क्लोज किया और अगले दिन हम अगर इस लेवल के ऊपर जाते हैं, किस लेवल के, जो बेरिश इंगल्फिंग का हाई यहाँ पे लगा हुआ है उस हाई के ऊपर अगर हम ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं तो फिर वहां पे मूवमेंट आपको उसी दिन तीन सौ से चार सौ पॉइंट की मूवमेंट आती हुई बैंक निफ्टी में दिखेगी। तो बैंक निफ्टी इस जगह पे कंसोलिडेट करा, देखिए प्राइस एक्शन के हिसाब से कंटिन्यू यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। अभी हम बेरिश नहीं है बैंक निफ्टी पे, ये भी बोल दूं, लेकिन हम बुलिश भी नहीं है यहाँ पे, अभी हम न्यूट्रल रहेंगे। अगर पोजिशनल व्यू किसी को लेना है तो अभी हम न्यूट्रल यहाँ पे रहेंगे। पोजिशनल व्यू कब जनरेट होगा? जब हम तीस हज़ार दो सौ के ऊपर क्लोज करना स्टार्ट करेंगे। पहले ये तीस हज़ार एक सौ और तीस हज़ार पचास के बीच में बोल रहा था, अब हम तीस हज़ार दो सौ के ऊपर जब क्लोज करना स्टार्ट करेंगे तब हमारा व्यू यहाँ पे रहेगा तीस हज़ार आठ सौ का। नीचे की साइड में अगर देखें, शॉर्ट टर्म देखें तो हम इस रेंज में फंसे हुए हैं। किस रेंज में फंसे हुए हैं? अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ और ऊपर की साइड में यहाँ पे तीस हज़ार, तो ये पंद्रह सौ पॉइंट की हमारी यहाँ पे रेंज बनी हुई है। तो जिस साइड में भी हम निकलेंगे, अगर हम तीस दो सौ के ऊपर निकलते हैं तो हमें वहाँ पे हज़ार से पंद्रह सौ पॉइंट की मूवमेंट देखने को मिलेगी पोजिशनली। अगर हम इस लेवल के नीचे यहाँ से निकल जाते हैं, यानी मान लीजिए अट्ठाईस हज़ार के नीचे हम क्लोज करना स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पे नीचे की साइड में आपको हज़ार से पंद्रह सौ पॉइंट की मूवमेंट आती हुई दिखाई देगी बैंक निफ्टी में। फिलहाल बैंक निफ्टी देखिए आठ से दस ट्रेडिंग सेशन हो गए और हम इसी पंद्रह सौ पॉइंट की रेंज के अंदर में ट्रेड कर रहे हैं। तो बड़ा ट्रेड आपको इस रेंज के बाहर निकलने पे ही मिलेगा। अगर मैं इसको आवरली चार्ट पे कन्वर्ट करके आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए मैंने इसका आवरली चार्ट लगा लिया बैंक निफ्टी का। अब ये बैंक निफ्टी के आवरली चार्ट पे जरा ध्यान से देखो, अगर मैं इस ट्रेंड लाइन को हटा दूं अभी और एक शॉर्ट टर्म ट्रेंड लाइन देखूं तो अभी भी देखिए ट्रेंड यहाँ पे निगेटिव कुछ भी नहीं है बैंक निफ्टी में। जबरदस्ती ट्रेड लेने की कोशिश मत करो आप लोग, ट्रेंड की साइड में ही ट्रेड रहो। तो अभी ये ट्रेंड देखिए अप साइड में ही बना हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। जब भी हम इस चैनल के ऊपर की साइड में यहाँ पे पहुंच रहे हैं, यहाँ पे सेलर एक्टिव हो जा रहा है। जब भी हम यहाँ पे पहुंच रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सेलर एक्टिव हो जा रहा है। तो जब हम इस लेवल के आसपास पहुंचे थोड़ा सा अलर्ट यहाँ पे रहना है, इस लेवलों के आसपास पहुंचे तो थोड़ा सा अलर्ट रहना है। तो अब व्यू कहाँ पे होगा, यहाँ पे जैसा कि मैंने बोला तीस हज़ार आठ सौ से इकतीस हज़ार, तो ये लेवल अब होगा। अगर हम ऊपर की साइड में इस लेवल को ब्रेक करते हैं, तीस हज़ार दो सौ को ब्रेक करते हैं, तो शायद हम वापस फिर आपको यहाँ पे इस जगह पे आते हुए दिखेंगे। लेकिन कब, जब हम तीस हज़ार दो सौ को ब्रेक करेंगे तब। नीचे की साइड में देखिए जब भी हम इस ट्रेंड लाइन के आसपास यहाँ पे आ रहे हैं, यहाँ पे बायर एक्टिव हो जा रहे हैं, बायर इसको ऊपर की तरफ लेके जा रहा है। तो ट्रेंड अभी भी यहाँ पे हायर हाई का ट्रेंड बना हुआ है और लोअर हाई का, हायर हाई और लोअर हाई यहाँ पे अभी भी जनरेट हो रहा है। तो कोई भी बेरिश सिग्नल अभी हमें यहाँ पे नहीं दिख रहा है, सिर्फ एक कैंडल को छोड़ दे तो, वो भी कैंडल जब एक्टिव होगी तब। एक्टिव कब होगी, जब हम बेरिश इनगल्फिंग के नीचे क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे हायर हाई बनते हुए चले जा रहे हैं, हर हाई पिछले हाई से ऊपर बन रहा है, हर लो पिछले लो से ऊपर बन रहा है। तो यहाँ पे ट्रेंड अभी ऊपर की साइड में है। तो आप यहाँ पे शॉर्ट करने की कोशिश पोजिशनली बिल्कुल मत कीजिएगा। इंट्राडे में तो व्यू मिलते रहते हैं, इंट्राडे में जो चीज़ें बनेंगी वो मैं आप लोग को बताऊंगा, चार्ट भी पोस्ट करूंगा इंट्राडे के ग्रुप में। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर मैं इंट्राडे के कुछ व्यू, बैंक निफ्टी के व्यू, निफ्टी के व्यू, स्टॉक के व्यू पोस्ट करते रहता हूँ, जिसको आप देखिए, समझिए और सीखते रहिए। अगर आपको नहीं पता है तो सर्च कर लीजिए Ghanshyam tech एनालिसिस और उसमें इकहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग ज्वाइन है, तो आप भी वहां पे ज्वाइन हो सकते हैं। अब देखिए हमें इसको ट्यूसडे के सेशन में कैसे ट्रेड करना है बैंक निफ्टी को। अब ट्यूसडे के सेशन में अगर आप ध्यान से देखेंगे कल का सेशन, तो कल का सेशन देखिए ये सात सौ के आसपास एक रेजिस्टेंस यहाँ पे फेस कर रहा है बैंक निफ्टी। कल के सेशन की बात करना हूँ तो कल के सेशन में यहाँ पे देखिए सात सौ के आसपास यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ये फेस करते हुए चल रहा है। तो मेरे ख्याल से सात सौ दस सात सौ बारह के ऊपर अगर इंट्राडे में निकलता है मंगलवार के सेशन में तो सात सौ बारह के ऊपर निकलेगा तो मेरे ख्याल से ये आठ सौ बीस और आठ सौ बीस के ऊपर निकलता है तो फिर नौ सौ तीस से नौ सौ पचास के लेवल यहाँ पे आपको बैंक निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। तो इस पे आप नज़र बना के रखिएगा। कब, जब हम सात सौ बीस के ऊपर ट्रेड करेंगे तब। अच्छी बात यह होगी कि हम नीचे से जाएं। देखिए हर ट्रेड में घुसना जरूरी नहीं है। अगर हम ऊपर ही आठ सौ, आठ सौ बीस, आठ सौ तीस पे ओपन होते हैं तो शांति से बैठे रहिएगा, कोई रेंज वहां पे बनने दीजिएगा, उस रेंज के बाद हम डिसाइड करेंगे कि हमें बाइंग करना है या सेल करना है। फिलहाल अगर नीचे ओपन होते हैं तो हमें ये सौ डेढ़ सौ पॉइंट यहाँ पे मिल सकते हैं आसानी से बैंक निफ्टी में, जब हम नीचे ओपन होके ऊपर जाएंगे तब। अब नीचे की साइड में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो नीचे की साइड में जो चार सौ वाला लेवल है, यहाँ पे ये बार बार आके कल रजिस्टेंस मतलब सपोर्ट बना रहा था। यानी बैंक निफ्टी पंद्रह मिनट के चार्ट पे देखें तो आप यहाँ पे ये बार बार आ रहा था और यहीं पे आके ये सपोर्ट ले रहा था। तो चार सौ का लेवल इसके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर हम चार सौ के नीचे यानी मान के चलो कि तीन सौ नब्बे के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं तब शायद हम वापस यहाँ पे तीन सौ और फिर दो सौ के लेवल देख सकते हैं। दो सौ ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, जैसा कि मैंने आप लोग को ट्रेंड लाइन अभी बताई है, तो ये ट्रेंड लाइन के आसपास आके फिर से यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। तो इस पर आप नज़र बना के रखिएगा कि जब भी हम दो सौ और दो सौ पचास के बीच में ट्रेड करें थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा, यहाँ पे कोई शॉर्ट या बाइंग की पोजीशन मत बनाइएगा। लेकिन अगर इस लेवल पे आके अगर हमने एक दो कैंडल हम यहाँ पे सस्टेन कर जाते हैं, जैसे यहाँ पे हमने किया पीछे, यहाँ पे हम सस्टेन करते हैं और यहाँ पे सस्टेन करने के बाद ऊपर की साइड में अगर ब्रेक करते हैं तो फिर वापस ये मूव आपको यहाँ तक लेके आ सकता है। तो इस जगह पे थोड़ी सी नज़र बना के रखिएगा दो सौ और दो सौ पचास के बीच में ये किस तरह से ट्रेड करता है। अगर इस लेवल को हम ब्रेक करके नीचे कंटिन्यू जाते हैं तो फिर हम यहाँ पे उनतीस सौ के आसपास तक आ सकते हैं, जो कि पिछला उसके बाद का जो सपोर्ट बन रहा है वो उनतीस सौ के आसपास बन रहा है बैंक निफ्टी में। तो ये हो गया हमारा इंट्राडे व्यू। अगर आपको आप ऑप्शन बायर हैं, बैंक निफ्टी ऑप्शन को बाइंग करते हैं, तो मेरी ऑप्शन वाली वीडियो जरूर देखिएगा, वहां पे मैं बहुत सारी चीजें आप लोग को और डिटेल से बताऊंगा बैंक निफ्टी के ऑप्शन के बारे में। अब चलिए देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी में ऐसे कौन से स्टॉक्स हैं जो बैंक निफ्टी को ऊपर या नीचे ले जाने में हमें मदद कर सकते हैं। पहला स्टॉक्स है हमारा एक्सिस बैंक, कंटिन्यू ये भी कंसोलिडेट कर रहा है। जैसा कि मैंने बार बार बोला है, जब तक ये पाँच सौ नब्बे के नीचे क्लोज नहीं करेगा तब तक ये वीक नहीं होगा। बाइंग साइड में मोमेंटम भी, अगर फास्ट मूवमेंट आप ढूंढते हैं तो बाइंग साइड में मोमेंटम भी आपको तब बनेगा जब हम छह सौ चालीस के ऊपर निकलेंगे। जिस तरह से बैंक निफ्टी ने रेंज बनाई है उसी तरह से इस स्टॉक ने भी रेंज बना रहा है। तो इस एक रेंज में फंसा हुआ चालीस पॉइंट की रेंज है, जिस साइड हम ब्रेक करके क्लोज करते हैं उस साइड में आपको पैंतीस से चालीस पॉइंट की मूवमेंट देखने को मिलेगी एक्सिस बैंक में। बंधन बैंक कंटिन्यू धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ चल रहा है। अभी ये तीन सौ सत्तर के आसपास की जाके सड़सठ पे क्लोजिंग किया है, तीन सौ सत्तर का इसने हाई लगाया है। तो यहाँ पे जिसके पास पोजीशन है वो इस कैंडल का लो का स्टॉप लॉस लगा के बने रह सकते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा अब ये ट्रेंड लाइन के आसपास पहुंच चुका है, ये ट्रेंड लाइन इसके लिए रेजिस्टेंस है, तो ध्यान रखिएगा इसके ऊपर अगर क्लोज करता है तो एक मोमेंटम जनरेट हो सकता है जो कि इसको चौवन और अट्ठावन के पास तक लेके जा सकता है बैंक ऑफ बड़ौदा को। फेडरल बैंक ऑलरेडी जैसा कि मैंने बोला था कि यहाँ पे जब ये बासठ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट होगा तब इसमें एक मोमेंटम बन सकती है। तो अगर किसी ने ट्रेड लिया है तो उसका स्टॉप लॉस जरूर साठ का आप लगा के रखिएगा, क्योंकि काफ़ी यहाँ पे देखिए ये वन वे निकलते हुए जा रहा है। यहाँ पे एक दो सेशन यहाँ पे रुका, उसके बाद फिर से ये वन वे निकला है, अच्छे वॉल्यूम के साथ में निकला है। तो स्टॉप लॉस जरूर फॉलो कीजिएगा, क्योंकि अगर गिरावट बैंक निफ्टी में होती है तो ये काफ़ी तेजी से गिरेगा, तो उस पर नज़र बना के रखिएगा। जिसने भी पोजीशन बनाई है सिक्सटी का स्टॉप लॉस जरूर फॉलो कीजिएगा। H D F C bank ये रेंज के ऊपर ही कंटिन्यू ट्रेड कर रहा है, एक दिन इसने क्लोजिंग दी, बाकी दिन ये रेंज के ऊपर ही चल रहा है। तो इसमें अगर किसी के पास पोजीशन है तो जरूर बने रहिए, स्टॉप लॉस जरूर चौदह सौ के नीचे का लगा लीजिएगा। तो अगर H D F C bank closing किसी दिन चौदह सौ के नीचे करता हुआ दिखता है तो उस दिन यहाँ से पोजीशन को स्क्वायर अप कर लीजिएगा। जिनकी जिनका व्यू दो दिन, तीन दिन, चार दिन का है उनके लिए बता रहा हूँ। आई सी आई सी आई बैंक इसके लिए भी स्ट्रांग सपोर्ट है। जो ये सपोर्ट दिख रहा है आपको, जो ये गैप दिख रहा है, ये गैप इसके लिए स्ट्रांग सपोर्ट है। तो जब तक ये अब चार सौ साठ के नीचे क्लोज नहीं करेगा तब तक ये वीक नहीं होगा, तो इस पर नज़र बना के आप रख सकते हैं। दोस्तों अगर आप भी हमारे फ्री ट्रेनिंग में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जीरोधा, एंजल ब्रोकिंग, अप स्टॉक्स का लिंक मिल जाएगा। किसी एक में जाके आप अकाउंट ओपन कीजिए। अकाउंट ओपन होने के बाद आप हमारे लाइफ टाइम सपोर्ट ग्रुप से जुड़ जाएंगे और उस सपोर्ट ग्रुप में मैं सारी चीज़ें पोस्ट करते रहता हूँ। निफ्टी, बैंक निफ्टी, स्टॉक्स के बारे में पोस्ट करते रहता हूँ, कुछ चार्ट पोस्ट करते रहता हूँ, इंपॉर्टेंट लेवल पोस्ट करते रहता हूँ। तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं और समझ सकते हैं। और अगर आप एक्टिव ट्रेडर हैं तो आप हमारी ट्रेनिंग के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। नेक्स्ट बैच मैं लगभग ग्यारह तारीख से स्टार्ट करूँगा, तो उसके जो रजिस्ट्रेशन है वो मैं अपने ग्रुप में उसका लिंक आपको पोस्ट कर दूंगा चार से पाँच तारीख को। अगला जो है I D F C first, already इसने चौंतीस का ब्रेकआउट दिया हुआ है। जैसा कि मेरा टारगेट पहला अड़तीस था तो अड़तीस का टारगेट इसने अचीव कर लिया है। जिसके पास पोजीशन अगर है तो स्टॉप लॉस जरूर फॉलो कीजिए चौंतीस का। इंडसइंड बैंक वेट करेंगे यहाँ पे कब, जब ये छः सौ आठ सौ सत्तर के ऊपर क्लोज करे। आठ सौ सत्तर के ऊपर क्लोज करेगा तो मेरे ख्याल से इसका स्टॉप लॉस आठ सौ चालीस का होगा और टारगेट यहाँ पे काफ़ी बड़े आपको देखने को मिलेंगे इंडसइंड बैंक में। कोटक बैंक कंटिन्यू ऊपर की तरफ ये भी स्टॉक चल रहा है, तो स्टॉप लॉस देखिए, स्टॉप लॉस जरूर फॉलो कीजिए। जहाँ कि मैंने तो इस पर प्रॉफिट ऑलरेडी बुक करवा दिया है, तो कोई निकल गए हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं निकले हैं तो वेट कीजिए, फिर नया ट्रेड बनेगा। हर दिन ट्रेड में घुसना जरूरी नहीं है, हर ट्रेड में बने रहना जरूरी नहीं है, जहाँ प्रॉफिट मिल रहा है वहाँ लेना बहुत जरूरी है। तो आर बी एल बैंक देखिए कंटिन्यू दो सौ बीस के ऊपर सस्टेन करा, तो जैसा दो सौ बीस के ऊपर मैंने बोला था दोबारा अगर किसी ने एंट्री लिया तो स्टॉप लॉस जरूर फिर से दो सौ बीस का ही लगा के रखिएगा आप, दो सौ सॉरी दो सौ चौदह दो सौ पंद्रह का स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा के जरूर रखिएगा। एस बी आई ये भी वेट कर रहा है, निफ्टी के जैसा ये भी कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहाँ भी कुछ खास मूवमेंट अभी मुझे नहीं दिख रही है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।